अगर सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मुड़ना, जो भी हो मन में वो सपना मत तोड़ना। कदम कदम पर मिलेगी मुश्किलें आपको, बस सितारे चुनने के लिए कभी ज़मीन को मत छोड़ना। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे हम 28 नवंबर के Current Affairs पे, और आज के वीडियो में टोटल हम 12 मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और देखिए, इस वीडियो क्लास में आपका एक टेस्ट लिया जाएगा, तो इस टेस्ट को जरूर लीजिएगा। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे टेलीग्राम चैनल पे, दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोस को नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक मिल जाए, और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs को। देखिए, आज के Current Affairs का पहला प्रश्न है कि हाल ही में टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के किस पहले मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष का छियानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो देखिए, ये व्यक्ति आपके थे फकीर चंद कोहली। नाम अच्छा है थोड़ा सा और याद भी रहेगा आपको। देखिए, जो आपके फकीर चंद कोहली हैं ये कौन थे? देखिए, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो टीसीएस के नाम से आता है शॉर्ट में, इसके ये संस्थापक थे और ये इसके पहले चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर भी थे। कौन? फकीर चंद कोहली। और देखिए, इनको जो है भारतीय आईटी उद्योग का पिता यानी कि father of the Indian IT industry के रूप में जाना जाता है। और जो आपके फकीर चंद कोहली हैं इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। और जो आपके फकीर कोहली हैं इन्होंने टाटा पावर कंपनी के उप महाप्रबंधक के रूप में भी काम किया था और पुणे के कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के ये अध्यक्ष भी रहे थे। तो अगर एग्जाम में पूछा था कि फकीर चंद कोहली कौन थे, तो इनके बारे में जितनी भी डिटेल्स थी मैंने बता दिया। इनके बारे में जो सबसे खास तथ्य है कि ये टीसीएस के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी और ये इसके संस्थापक भी रहे थे। और दूसरा प्रश्न कि हाल ही में विश्व बैंक के किस पूर्व अध्यक्ष का निधन हो गया? तो देखिए, विश्व बैंक के ये पूर्व अध्यक्ष थे आपके जेम्स वोल्फेंसन। देखिए, आपके जेम्स वोल्फेंसन, इनकी फोटो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। ये जो है एक ऑस्ट्रेलियाई अमेरिकी वकील थे, इन्वेस्टमेंट बैंकर थे और अर्थशास्त्री थे। और जो आपके जेम्स वोल्फेंसन हैं, इन्होंने देखिए 10 सालों तक उन्नीस सौ पंचानवे से 2005 तक जो है विश्व बैंक समूह के नौवें अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। तीसरा प्रश्न है कि खेल मंत्रालय ने हाल ही में किसे राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता दी? देखिए, जो भारतीय तीरंदाजी संघ था इसकी मान्यता बहुत पहले रद्द कर दी गई थी, 8 साल पहले, लेकिन अभी हाल ही में इसको फिर से बहाल कर दिया गया। और अभी हाल ही में भारतीय तीरंदाजी संघ को जो है एक बार फिर से एक राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में जो मान्यता दी गई है। देखिए, आपको बता दूं, भारतीय तीरंदाजी संघ जो है इसने अभी हाल ही में 25 नवंबर 2020 को 8 साल बाद भारत सरकार से मान्यता प्राप्त की है राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में। देखिए, राष्ट्रीय खेल विकास संहिता के अनुरूप चुनाव नहीं कराने के कारण इसकी मान्यता 8 साल पहले रद्द हुई थी। और जो आपका भारतीय तीरंदाजी संघ है, देखिए इसके चुनाव इसी साल जनवरी में भी हाल ही में हुए थे और उस समय जो आपके अर्जुन मुंडा हैं इनको चुना गया था अध्यक्ष किसका? भारतीय तीरंदाजी संघ यानी कि आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया का। तो वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के? अर्जुन मुंडा जी हैं, जो कि केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री भी हैं वर्तमान में। और आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय तीरंदाजी संघ की स्थापना 8 अगस्त 1973 को हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है।
चौथा प्रश्न है कि किस मलयालम फिल्म को तिरानवेवें एकेडमी अवार्ड्स के लिए अभी हाल ही में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है? तो देखिए ये मलयालम फिल्म आपकी है जल्लीकट्टू। और इस प्रकार की जो भी फिल्में चर्चा में आती है उसके निर्देशक यानी कि डायरेक्टर का नाम एग्जाम में पूछ लेता है। तो जल्लीकट्टू फिल्म जो है देखिए ये एक मलयालम फिल्म है और इसको निर्देशित किया है लिजो जोस पेलिसरी ने, इनका नाम नोट कर लीजिएगा आप। और एक सबसे खास बात और है, देखिए जल्लीकट्टू गुरु उन्नीस सौ संतानवे और एडमिंटे मकन अबू 2011 के बाद तीसरी मलयालम फिल्म बन गई है जिसको ऑस्कर के लिए देश की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना जाना है। तो जल्लीकट्टू के बारे में ये एक खास फैक्ट आपको और मिल गया है। देखिए जल्लीकट्टू का जो प्रीमियर है ये अभी हाल ही में टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में हुआ था, जिसे आलोचकों के द्वारा प्रशंसा मिली थी, ठीक है। और इसे बाद में बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल और अन्य प्रमुख स्थानों की मेजबानी में प्रदर्शित किया गया, इसकी काफ़ी तारीफ हुई। देखिए 2019 की बात है, पिछले साल 2019 में जोया अख्तर की एक पिक्चर आई थी जिसका नाम था गली बॉय, ठीक है, जिसमें रणवीर सिंह और आलिया भट्ट ने अभिनय किया था। तो इसको जो है पिछले साल 2019 में ऑस्कर में भारत की प्रविष्टि के रूप में चुना गया था। तो ये सारे खास फैक्ट हैं। देखिए बहुत ही जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है वही मैं आपको बताता हूँ, बाकी बताने वाले तो पता नहीं क्या क्या पढ़ा रहे हैं आजकल। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में बन रहे हवाई अड्डे का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा कर दिया गया है। तो देखिए उत्तर प्रदेश के अयोध्या में एक हवाई अड्डा बनाया जा रहा है जो कि शायद बनने के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा हवाई अड्डा भी हो। इसका नाम रखा गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। इसकी घोषणा कब हुई थी? देखिए उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, इन्होंने नवंबर 2018 में दीपावली की पूर्व संध्या पर दीपोत्सव के दौरान जो है इस हवाई अड्डे को बनाने की, इसके निर्माण करने की जो है घोषणा की थी। अयोध्या में एक अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू दोनों टर्मिनल होंगे। देखिए यानी कि जो आपका ये हवाई अड्डा बन रहा है यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू यानी कि भारत की लोकल उड़ानें भी यहाँ से मिलेंगी आपको, और यहाँ से आप इंटरनेशनल यात्रा भी कर सकते हैं, विदेशों की यात्रा भी कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा एयरपोर्ट हो सकता है बनने के बाद, अभी तो बन रहा है खैर। और इसका नाम क्या रखा गया है? मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। देखिए अयोध्या जिला जो है ये पहले फैजाबाद के नाम से जाना था, बाद में इसका नाम भी परिवर्तित किया गया। तो ये प्रश्न एक बन सकता है कि अयोध्या का पुराना नाम क्या था? फैजाबाद, और फैजाबाद से पहले इसका नाम क्या था? अयोध्या। यानी कि नाम परिवर्तन का जो दर क्रम है ये चलता आ रहा है और अब इसको मूल नाम दे दिया गया फैजाबाद को अयोध्या, ठीक है। तो ये सारे खास फैक्ट याद रखते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं थोड़ा सा हम। देखिए उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है योगी आदित्यनाथ, ठीक है। और यहाँ की जो राज्यपाल इनका नाम है आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। छठा प्रश्न है कि मर्सिडीज बेंज ने हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल ग्राहकों को वित्तीय लाभ देने की पेशकश के लिए हाल ही में किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो देखिए ये बैंक आपका है भारतीय स्टेट बैंक। देखिए मर्सिडीज बेंज जो है ये एक जो है जर्मन ऑटोमोबाइल कंपनी है, ठीक है। मर्सिडीज कहाँ की कंपनी है? जर्मनी की कंपनी है। और इसने भी हाल ही में हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल ग्राहकों को वित्तीय लाभ देने की पेशकश के लिए भारतीय स्टेट बैंक यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ हाथ मिलाया है। और देखिए इस सहयोग में जो आपका ये मतलब नया स्कीम लाया गया है मर्सिडीज बेंज और बेंज और भारतीय स्टेट बैंक के बीच में, तो देखिए इस सहयोग में पाँच वर्ष तक के कार्यकाल वाले ऋण पर जो है ब्याज की जो आकर्षक दर है और कार्य शुल्क है, यानी कि प्रोसेसिंग फीस है, इस पर वित्तीय लाभ शामिल है। देखिए जो आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है ये अपने योनो प्लेटफॉर्म के माध्यम से मर्सिडीज बेंज वाहन बुक करने वाले जितने भी कस्टमर्स होंगे उनको पच्चीस हज़ार रुपये तक की अतिरिक्त छूट देगा, ठीक है। और मर्सिडीज मर्सिडीज बेंज जो है ये कहाँ कंपनी है? ये जर्मनी की कंपनी है, इसको याद रखिएगा। और सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किसके द्वारा फिट इंडिया स्कूल वीक का दूसरा संस्करण लॉन्च किया गया? तो देखिए इस फिट इंडिया स्कूल वीक का जो दूसरा संस्करण है ये किरण रिजिजू के द्वारा लॉन्च किया गया है। और किरण रिजिजू कौन है? ये भारत के खेल मंत्री हैं, ठीक है। देखिए जो आपका फिट इंडिया स्कूल वीक है, ठीक है, इस कार्यक्रम को पिछले साल नवंबर 2019 में शुरू किया गया था और इसमें भारत के 15,000 से अधिक स्कूलों ने भाग लिया था। तो इसका दूसरा संस्करण अभी हाल ही में लॉन्च किया है किरण रिजिजू ने। और इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए अब क्या करना पड़ेगा, जितने भी स्कूल हैं जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं इसमें, इनको जो है W W W dot fit India dot G O V dot in slash fit India school week पर अपना पंजीकरण कराना होगा। और आठवां प्रश्न कि हाल ही में किसने तीसरी बार वैश्विक अक्षय ऊर्जा निवेश बैठक री इन्वेस्ट 2020 का उद्घाटन किया? तो देखिए ये व्यक्ति आपके हैं नरेंद्र मोदी, और ये कौन है बताने की जरूरत नहीं है। देखिए अभी हाल ही में जो आपका ये री इन्वेस्ट 2020 इवेंट था, इसको जो इसका जिसका उद्घाटन किया नरेंद्र मोदी ने। तो देखिए आपको बता दूं इस शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है ये भारत के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। और जब आपका री इन्वेस्ट 2020 होगा इसके लिए थीम रखा गया है सस्टेनेबल एनर्जी ट्रांजिशन के लिए नवाचार, यानी कि innovations for sustainable energy transition. देखिए जो आपका ये री इन्वेस्ट है तो इसके पहले जो दो संस्करण हैं 2015 और 2018 में आयोजित किए गए थे, और इसके बाद अब इसका आयोजन कब हो रहा है 2020 में। नवा प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस को हम 26 नवंबर को मनाते हैं और ये दिवस संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी के द्वारा आयोजित किया जाता है हर साल। देखिए पिछले करीब तीन दशकों से ऐसा महसूस किया जा रहा है कि वैश्विक स्तर पर वर्तमान में सबसे बड़ी समस्या पर्यावरण से जुड़ी हुई है। याद रखिएगा कि जो आपका विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस है इसको कब मनाते हैं? 26 नवंबर को।
दसवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने परमाणु ऊर्जा पर सहयोग के लिए समझौते ज्ञापन को कितने साल के लिए विस्तारित कर दिया है? तो देखिए अभी हाल ही में भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने परमाणु ऊर्जा पर सहयोग के लिए जो समझौता ज्ञापन था इसको 10 सालों के लिए विस्तारित कर दिया है। देखिए इस समझौते ज्ञापन पर विस्तार संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच सहयोग के 10वें वर्ष पर किया गया है। देखिए भारत और अमेरिका ने 7 दिसंबर 2010 को नई दिल्ली में global centre for nuclear energy partnership के साथ सहयोग के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया था। ग्यारहवां प्रश्न की हाल ही में किस राज्य सरकार ने अगले छह महीनों के लिए हड़ताल पर प्रतिबंध लगाने वाले आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून यानी कि एस्मा एक्ट को लागू कर दिया अपने राज्य में? तो देखिए अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में एस्मा एक्ट लागू किया गया है। और एस्मा एक्ट क्या कहता है, देखिए आपको बता दूं इस एक्ट के लागू होने के बाद अब आवश्यक सेवाओं में लगे जितने भी सरकारी कर्मचारी हैं ये अगले छः महीनों तक किसी तरह की हड़ताल हड़ताल पर नहीं जा सकेंगे, यानी कि हड़ताल छः महीने तक नहीं कर सकेंगे। अगर कोई भी कर्मचारी हड़ताल करता है तो उस पर सख्त एक्शन लिया सकता है, इसको नौकरी से निकाला भी जा सकता है। तो इस एस्मा एक्ट के बारे में याद रखिएगा। इसका पूरा नाम क्या है? आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून। बारहवां प्रश्न है कि हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर लगी रोक को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो देखिए जो भारत का नागरिक उड्डयन महानिदेशालय है इसने भी हाल ही में 31 दिसंबर तक बढ़ा दिया है अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर रोक को। देखिए भारत में 31 दिसंबर तक अब न कोई कमर्शियल अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भारत से बाहर जाएगी और ना ही दूसरे देश से कोई भी कमर्शियल उड़ान जो है भारत आएगी। इससे पहले देखिए जो आपका DGCA था यानी कि जो आपका नागरिक उड्डयन महानिदेशालय था, तो इसने अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट पर रोक को जो है 30 नवंबर तक के लिए बढ़ाया था, लेकिन अब ये 31 दिसंबर तक बढ़ गया है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट के जितने भी प्रश्न हैं ये पिछले Current Affairs से यानी कल के Current Affairs से लिए गए हैं, तो इनके उत्तर आप बताते रहिए कमेंट बॉक्स में। अगर उत्तर नहीं समझ में आता है किस चीज़ में दिक्कत होती है तो कल का वीडियो देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। और देखिए जो लोग वीडियो को लाइक करना भूल गए थोड़ा सा लाइक कर दिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। देखिए पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किन्हें नोबेल शांति पुरस्कार 2021 के लिए नामित किया गया है, आंसर बताइए। और दूसरा कि हाल ही में किस राज्य में गैर कानूनी धर्मांतरण निषेध अध्यादेश पारित किया गया, बताइए। तीसरा कि हाल ही में किस देश के फुटबॉलर डिएगो माराडोना का निधन हो गया, बताइए। और चौथा कि राष्ट्रीय दुग्ध विका दुग्ध दिवस किस तिथि को मनाया गया, बताइए। और पांचवा कि किस तिथि को भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है, आंसर बताइए। तो इसी के साथ आज के Current Affairs समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे। कल के अनुसार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।